इसकार किसान भाईयो क्रशी फाई के मंडी भाव अपडेट में आपका स्वागत है मैं हूर आश्य आपके साथ आए देखने हैं मध्य प्रदेश की अलग-अलग मंडियों में फसलों के क्या कुछ दाम रहे तो शिरुवात हम करेंगे अगर मालवा की मंडी के साथ जहां पर गेहूं के दाम 2572 रुपे रहे इसके अलावा देवास की मंडी में गेहूं के दाम 2130 चने के दाम 5370 और इमली के दाम 2521 रुपे रहे उजरेन की मंडी की बात करें तो यहाँ पर आलू के दाम प्यास के दाम साइबीन के दाम 1950 रुपे रहे इसके अलावा सोयबीन के दाम 5300 रुपे रहे तो महीं चने के दाम 4780 मसूर के दाम 4700 रुपे रहे सिहौर की मंडी की बात करें तो यहाँ पर गेहूं के दाम 4210 रुपे रहे इसके अलावा मंडी में सोयबीन के दाम 5488 रुपे रहे रतलाम की मंडी में गेहूं के दाम 2616 रुपे रहे सुरेबीन के दाम मंडी में 5530 लेसुन के दाम 3900 और प्यास के दाम 651 रुपे रहे अली राजपुर की मंडी की बात करें तो यहाँ पर गेहूं के दाम 2140 और कपास के दाम 7500 मुंख फली के दाम 5800 रुपे रहे नीमच की मंडी की बात करें तो यहाँ पर डॉलर चने के दाम 9800 रुपे रहे मेट पिताना के भाव 6400 रुपे रहे और अजगंद के दाम 13490 रुपे रहे इंदोर की मंडी में गेहूं के दाम 2631 रुपे रहे लहसुन के दाम 4749 रुपे रहे डॉलर चने के दाम 11000 रुपे रहे प्यास के दाम 775 चने के दाम 11140 स्वयवीन के दाम 5465 और आलू के दाम 600 रुपे रहे अंडवा की मंडी की बात करें तो यहाँ पर प्यास के दाम 500 रुपे रहे गेहूं के दाम 2070 रुपे रहे इसके लावा स्वैवीन के दाम 5250 रुपे रहे वहीं मंदस्वार की मंडी में गेहूं के दाम 2211 रुपे रहे अलसी के दाम 4850 लहसुन के दाम 5720 स्वेविन के दाम 3901 धनिय के दाम 6177 और इसब गोल के दाम 14501 रुपे रहे डिंडोरी की मंडी की बात करें तो यहाँ पर कॉंदो के दाम 2400 रुपे रहे इसके लाबा खरगोन की मंडी में गेहुं के दाम 2481 रुपे रहे मक्य के दाम 4500 रुपे रहे स्वेविन के दाम 5100 रुपे रहे कपास के दाम 7940 और चनी के दाम 4700 रुपे रहे नहीं बात कर लेते हैं भुपाल की मंडी की जहां पर लहसों के दाम 2610 रुपे रहे और गेहुं के दाम मंडी में 2455 रुपे रहे तो किसान भाईयों ये रहा आज का मध्य प्रदेश का मंदीफाब अपडेट क्रशी से जोड़ी और भी खबरों की अपडेट्स किलके आप बने रहें क्रशी फाई के साथ धन्यवाद